वेलकम बैक तो इस चैनल तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे होंगे अबाउट मारुती सुजू की बटारा ब्रेजा सी एंजी के बारे में यस तो वैसे नी फिटेट ब्रेजा सी एंजी के ऊपर अलड़ी एक वीडियो आ रहा किये तो आप आये बटन पर क्लेक कर सकते हैं गर आप इंटरेस्टेड है उसमें बट मैं रिकमेंड करूंगा कि पहले आप ये वीडियो पूरा एंड तक जरूर दे सेग्मेंट है इसमें हमें कोई भी मीश आप्शन नहीं देखने को मिलता है कि हमारे लिए कोई भी कंपनी फिटेट सी एंजी देखने को मिल जाए अगर आपके लिए कंपनी फिटेट चाहिए तो फिर आपके लिए आपके लिए कंपनी फिटेट ही चाहिए तो आपके लि लें और उसमें CNG इंस्टॉल करां आफना मार्केट तो आज कि इस वीडियो में हमें सारी डेटेल्स कवर कर रहे होंगे तो चली आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि हम कौन सा वेरियंट सबसे जाधा सही रहेगा CNG के लिए तो जनरली जो variant सबसे ज़्यादा value for money है वो है Breza का LXEAS इस base variant काफी ज़्यादा value for money variant है अगर आप normal petrol के users के लिए भी ले रहे हैं तो मैं Breza का सर्फ यही variant recommend करूँगा क्योंकि higher end में हमें features भी उतने ज़्यादा नहीं देखने को मिलते हैं वो totally waste of money होगा क्योंकि वहाँ पर हमारे लिए और भी अच्छी cars देखने को मिल जाती हैं but lower trims में में LXEAS variant इसका काफी ज़्यादा value for money माना जाता है और है भी इसमें हमें में सारी ही basic needs देखने को मिल जाती हैं like हमें 4 power window मिल जाती हैं stereo भी देखने को मिल जाता है हमारे लिए base variant में yes guys and हमारे लिए इसमें यहां तक कि हम अपने ORVM को electrically adjust कर सकते हैं fullable नहीं रहते हैं but adjust कर सकते हैं तो means देख रहे हैं guys आप हमें लगबग सारे ही features देखने को मिल जाते हैं and guys if you want more features then आप करोल बाग जाकर coupler to coupler fitting करवा सकते हैं उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली आ तगड़ा modification आप अपनी कार में करवा सकते हैं and guys अब हम अगर इसके exorum price के बारे में बात करें तो इसका exorum price 7.61 lakh रुपीस है आप जैसा कि आप देख सकते हैं काफी तगड़ी डील आप के लिए मिल सकती है तो guys आप इसके ले सकते हैं then after market आप इसमें cng इंस्टॉल करवा सकते हैं तो guys सबसे पहला main important चीज जो रहती है cng में means mechanic आप कहां से means कौन सा बंदा आपके इस आप कार में cng इंस्टॉल कर रहा है means book काफी ज़र depend करता है अगर वो काफी सही नकला काफी सही setting अगर उसने बठा दी तो आपकी कार भी company fitted से कोई कम नहीं होने वाली है तो please जब भी आप cng इंस्टॉल करवा रहे होंगे तो please एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा कि आप किस mechanic से करा रहे हैं का काम कैसा है मीस सब एक बार examine कर लीजिएगा तो guys अब बात कर लेते हैं कि हमें ब्रेजा में 1.5 लीटर का engine देखने को मिलता है जो कि 103 bhp की power generate करता है और 130 newton meter का talk generate करता है तो guys मैंने कई सारे means ऐसे ब्रेजा owners को देखा है means general cng install करा रखी है और उन्हें कोई भी शिकायत नहीं है yes guys तो but एक और काफी ज़ए important चीज में बताना चाहता हूँ कि जब भी आप ब्रेजा लेंगे then आप अगर cng install करा रहे होंगे तो उसमें आपके engine की warranty void होगी तो आप extended वगेरा ना ही लीजिए जब भी आप ले रहे हैं अगर आपका means clear है कि मुझे cng ही install करवानी है बाकी engine में उतना ज़्याद कोई भी issue नहीं आता है इतने जल्दी तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात होती नहीं है so guys हमें ब्रेजा में काफी अच्छा खासा boot space भी देखने को मिल जाता है तो cng means लगबग आप 12 kg का cng cylinder आराम से लगवा सकते हैं और उसके installation के बाद हमें कोई भी दिक्कत नहीं जाएगी अच्छा खासा हमें boot space भी देखने को मिल जाएगा तो अब बात करते हैं कि means अगर pressure अच्छ हुआ तो लगबग 9 kg gas उसमें आराम से आ जाएगी अब most important बात रहती है कि कितना हमें उससे माइलेज देखने को मिलेगा तो जो मैं माइलेज अभी आपको बताने वालू मिलेगा यह लगबग minimum माइलेज ही बता रहा हूँ आपको इससे जादा ही मिलेगा जैसा कि आप देख सकते हैं काफी अच्छा माइलेज हमें इसमें देखने को मिल रहा है वहीं अगर हम compare करें पेट्रोल से तो company ही इसका मीज पेट्रोल में लगबग 17-18 claim करती है जो कि काफी ज़्यादा कम रहता है जैसे ही आप CNG लगाएंगे आप देखेंगे कि आप कितनी ज़्यादा money save कर रहे हैं लगबग आदे cost पर चलेगी आपकी car आप काफी जल्दी ही अपनी car के पैसे वसूर लेंगे अब आप मैंसे कई सारे लोग बोलेंगे कि CNG लगने के वाद लैग वगएरा आएगा या नहीं तो मैंने अगेन बोला कि mechanic के उपर depend करता है अगर वो sub settings ठीक ठाक बिठाल देता है तो आपके लिए जहां तक कोई भी lag नहीं देखने को मिलेगा यस गैस सिर्फ 19-20 का फरक ही रहता है आपको मिस महसूस भी नहीं होगा कई बार कि CNG में चल रही है या petrol में यस गैस बाकी अगर मैं देखो अगर अच्छा mechanic का आपने धूर लिया तो मैं सर्थ लगा के कर सकता हूं कि आपकी CNG में जो ब्रेज़ आप चलाएंगे वो venue और sonnet के 1.2 लिटर से भी अच्छा चलने वाली है यस गैस लगबख बात यह है कि CNG के बाद भी हमारे लिए हो सकता है काफी ज़दा possibility है कि मारूती सुझुकि इसके जो next generation आने वाली है उसी के साथ ही launch करने है इसकी next generation भी काफी जल्दी ही आने वाली है क्योंकि काफी ज़दा time से and काफी ज़दा outdated ये कार हो चुकी है so guys I hope so मैंने आपके सारी doubts clear कर दिये होंगे तो guys आप आराम से बहुत बहुत धन्यवाद